दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल bpsc Adda पे। साथियों, बिहार शिक्षक भर्ती 3.0 के लिए हम Bihar specific current affairs cover कर रहे हैं। तो काफ़ी अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को संकलन किया गया है यहाँ पर, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा। आज का पहला प्रश्न है, भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? साथियों, हाल ही में माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा भारत का पहला, सिर्फ भारत का ही नहीं बल्कि एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन बिहार के पटना में किया गया है। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बिहार। इसको थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के द्वारा 4 मार्च 2024 को भारत और एशिया के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया। और यहाँ पर देख सकते हैं, ये अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन जो है राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध केंद्र पटना में हुआ है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। इस तरह का जो पोस्टर है अगर आपको कहीं भी दिखता है उसमें से आपके लिए क्या इन्फॉर्मेशन छिपा हुआ है उसको ज़रूर अपने नोटबुक में नोट कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, प्राचीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? साथियों, आपको मालूम होगा कि एनिसेंट टाइम में तीन विश्वविद्यालय जो थे काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। एक तो नालंदा यूनिवर्सिटी, दूसरा विक्रमशिला यूनिवर्सिटी और तीसरा तक्षशिला यूनिवर्सिटी, जिसमें से दो यूनिवर्सिटी जो है वर्तमान के भारत में पढ़ते हैं। कौन कौन? नालंदा और विक्रमशिला। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है यानी विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है वर्तमान के भागलपुर एरिया में पड़ता है। वहीं नालंदा यूनिवर्सिटी नालंदा में पड़ता है। अगर हम बात करें तक्षशिला यूनिवर्सिटी की तो तक्षशिला यूनिवर्सिटी पाकिस्तान में गया है। तो बात हो रही है विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की, तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय के जो स्थापना है, जो निर्माण है, उसको करवाया गया था धर्मपाल के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी धर्मपाल। यहाँ पर देख सकते हैं, हमने जैसा कि बताया था कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी, यहाँ पर देखिए, it was established by king Dharmapala, it is said to be the premier university of the era and a student from all over the world came here to study Buddhism. तो यहाँ पर किस चीज़ की पढ़ाई होती थी, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी में किस चीज़ की पढ़ाई होती थी, तो बुद्धिज्म की पढ़ाई होती थी, राइट। और ये विक्रमशिला यूनिवर्सिटी कहाँ पर था, तो बिहार में था, जिसकी स्थापना धर्मपाला के द्वारा, किंग धर्मपाला के द्वारा करवाया गया था। अगला प्रश्न देखिएगा, बेनूबन बिहार में कहाँ स्थित है? साथियों, बेनूबन बिहार में कहाँ पर स्थित है, तो बेनूबन जो है बिहार में राजगीर में स्थित है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी राजगीर। यहाँ पर देख सकते हैं बेनूबन कहाँ पर है, राजगीर में है। ये देखिए बेनूबन राजगीर। अब इसके अलावे आप यहाँ से इस पोस्टर से आप क्या अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैच कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक वर्ड जो दिया हुआ है कि बेनूबन जो है मगध सम्राट बिंबिसार ने भगवान बुद्ध को उपहार स्वरूप भेंट किया था। तो अगर प्रश्न घुमा के पूछ लेता है कि बेनूबन भगवान बुद्ध को किसके द्वारा उपहार स्वरूप भेंट किया गया था, तो आपका सही आंसर होगा मगध के सम्राट बिंबिसार के द्वारा।
और कहाँ पर स्थित है? तो ये राजगीर में स्थित है। अगला प्रश्न देखिएगा, ये लेटेस्ट है, वर्तमान में बिहार के मुख्य सचिव कौन है? साथियों आपने देखा होगा कि अभी से पहले, वर्तमान में से पहले अगर हम बात करें तो अमीर सुबहानी थे बिहार के मुख्य सचिव, लेकिन वर्तमान में मुख्य सचिव हैं ब्रजेश मेहरोत्रा। कौन है? ब्रजेश मेहरोत्रा। तो वर्तमान में बिहार के मुख्य सचिव हैं ब्रजेश मेहरोत्रा, ये हैं ब्रजेश मेहरोत्रा और वही वर्तमान में बिहार के मुख्य सचिव हैं। इससे पहले थे अमीर सुबहानी और अमीर सुबहानी से पहले थे त्रिपुरारी शरण जी। तो आपको याद रखना है वर्तमान वाले का नाम ब्रजेश मेहरोत्रा। अगला प्रश्न है, बिहार में कुल ब्लॉकों की संख्या कितनी है? साथियों इस तरह का प्रश्न भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि ब्लॉकों की संख्या कितनी है। तो वर्तमान में बिहार में ब्लॉकों की संख्या कितनी है? तो 543 है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा 543। अब यहाँ पर जैसा कि हम बात कर रहे थे कि आपको कहाँ से अगर इस तरह का पोस्टर दिखता है तो कैसे आपको कैच करना है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ देखिए, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा राज्य के सभी 543 ब्लॉक, यहाँ पर आपको आंसर दिख गया, सभी 543 ब्लॉक कार्यालय में स्थापित वायु गुणवत्ता निगरानी सेंसर के लिए एकीकृत डैशबोर्ड का अनावरण किया गया था, राइट। तो अगर क्वेश्चन यहाँ से और किसी तरह से पूछा जाता है कि अभी हाल ही में माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा वायु गुणवत्ता निगरानी सेंसर की स्थापना यानी डैश एकीकृत डैशबोर्ड के अनावरण जो किया गया है वह बिहार के कितने ब्लॉक के लिए किया गया है? तो आपका आंसर होगा बिहार के कुल ब्लॉकों के लिए, जो कि कितनी है 543। अगला देखिएगा, बिहार शिक्षक भर्ती 3.0 का ये करंट अफेयर्स चल रहा है साथियों, और जो भी विद्यार्थी बिहार शिक्षक भर्ती 3.0 से संबंधित हैं उनको ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी इस वीडियो से फ़ायदा मिले। चलिए, तो बिहार जलवायु सम्मेलन एवं प्रदर्शनी का उद्घाटन मुख्यमंत्री के द्वारा कब किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों। अभी अगर आपने पिछले कुछ प्रश्नों को आपने देखा होगा तो उसके ऊपर जो पोस्टर थे उसमें कहीं ना कहीं इस प्रश्न का जिक्र किया गया होगा। तो जो विद्यार्थी एक बार में समझ गए हैं कि किस तरीके से किसी पोस्टर को रीड करना है तो उनके लिए तो अच्छी बात है, वो अब तक आंसर को फाइंड आउट कर लिए होंगे। साथियों जलवायु सम्मेलन, जलवायु सम्मेलन एवं प्रदर्शनी में बिहार जलवायु सम्मेलन और प्रदर्शनी का उद्घाटन मुख्यमंत्री के द्वारा 4 मार्च 2024 को किया गया था। तो इस प्रश्न का आंसर होगा 4 मार्च 2024। अब यहाँ पर कुछ और चीज़ें हैं जो आपको देखनी है, किन किन बिंदु को ध्यान में रखना है उस चीज़ को भी मैं बता रहा हूँ आपको। यहाँ पर देखिए, बिहार जलवायु सम्मेलन एवं प्रदर्शनी जिसका कि उद्घाटन कब किया गया था? 4 मार्च 2024 को किया गया था। कब? समय इंपॉर्टेंट नहीं है, जगह इंपॉर्टेंट है। क्या है? ज्ञान भवन पटना में। तो एक तो आपका क्वेश्चन हो गया कि ज्ञान भवन कहाँ है बिहार में, तो पटना में है। दूसरा चीज, अब बिहार जलवायु सम्मेलन एवं प्रदर्शनी का कब उद्घाटन किया गया था? तो 4 मार्च 2024 को। क्या इसके अलावा भी क्वेश्चन बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है। गौर से देखिए, यहाँ पर भी कुछ दिया हुआ है, तो ये क्या है? तो साथियों हर किसी का एक मोटो होता है। तो यहाँ पर जो इसका थीम था, जिसको हम थीम बोलते हैं, तो बिहार जलवायु सम्मेलन एवं प्रदर्शनी का इस वर्ष का जो थीम है वो क्या है? हरित भविष्य के लिए बिहार का सशक्तिकरण। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। अगर आपको 15 तारीख वाला में नहीं पूछता है तो आगे आने वाले एग्जाम में जरूर पूछेगा ये प्रश्न को। तो यहाँ से तीन प्रश्न बन रहा है साथियों, तो इनको तीनों प्रश्नों को आपको देख के जाना है। चलिए आगे देखते हैं, वर्तमान में बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है? साथियों हाल ही में बिहार में कुछ चेंजेज आए हैं सरकार में, तो अब आपको बताना है कि बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है। ये काफ़ी टेक्निकल प्रश्न है साथियों। अब टेक्निकल प्रश्न इसलिए क्योंकि आपको मालूम है कि बिहार में दो उप मुख्यमंत्री हैं। अगर जिनको मालूम नहीं है उनको मैं बता दूं कि वर्तमान में बिहार में दो उप मुख्यमंत्री हैं, और वो दो उप मुख्यमंत्री कौन है? श्री सम्राट चौधरी और श्री विजय कुमार। तो आंसर क्या होगा साथियों, इसी के लिए यह क्वेश्चन आपको यहाँ दिया गया है। देखिए दो है तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से एक से अधिक। ये जो ऑप्शन डी है इसको आपको देख के चलना है। इसमें क्या है, आपको उपयुक्त में से एक से अधिक भी रहता है तब भी आंसर है, अगर उपयुक्त में से कोई भी नहीं है तब भी आपका डी ही होने वाला है साथियों। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बिहार में वर्तमान में दो उप मुख्यमंत्री हैं और वह हैं श्री सम्राट चौधरी और विजय कुमार। अब इसका प्रूफ यहाँ पर देखिए, जैसा कि हमने बताया आपके लिए काफ़ी पोस्टर लेके आए हैं ताकि आप पोस्टर के माध्यम से क्वेश्चन को भूल ना सके। यहाँ पर देखिए, विजय कुमार सिन्हा, विजय कुमार सिन्हा उप मुख्यमंत्री बिहार और सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री बिहार, तो ये दोनों हैं वर्तमान में उप मुख्यमंत्री। चलिए अगला प्रश्न देखिए, बिहार के कुल कितने जिला नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? साथियों इस तरह का मैप वाला क्वेश्चन एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। कितने जिला जो है बिहार का नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? तो आपका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, सात जिला। अब आइए मैप पर देख लेते हैं। यहाँ पर अगर आपने बिहार का मैप देखा होगा तब आसानी से आप काउंट कर पा रहे होंगे। यहाँ देखिए, अगर ईस्ट से वेस्ट चलिए या वेस्ट, वेस्ट से ईस्ट चलिए, कहीं भी चलिए उतना ही जिला आएगा। चलिए पश्चिम से हम पूरब की ओर चलते हैं। पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। तो यहाँ पर देखिए टोटल कितने बन गए? टोटल सात जो जिला है बिहार के वो नेपाल के साथ अपना सीमा साझा करता है। साथियों यहाँ से एक प्रश्न और बनता है कि बिहार का सबसे पूर्वी जिला कौन है? तो बिहार का सबसे पूर्वी जिला किशनगंज है। तो इस प्रश्न को भी ध्यान में रखना है साथियों कि बिहार का सबसे पूर्वी जिला कौन है, तो किशनगंज है। चलिए आगे देखते हैं।
कमेंट सेक्शन में आप मुझे लिख के बताइए कि बिहार का जो सीमा है वो भारत के कितने राज्यों के साथ साझा करता है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। देखिए साथियों, ये प्रश्न जो है अभी लेटेस्ट जो एग्जाम हुआ है उससे पूछा गया है। ये टीचर वाला से नहीं, BPSC के द्वारा ही लिए जाने वाले कृषि से संबंधित एक एग्जाम हुआ था, उसमें ये पूछा गया है। अब ये प्रश्न को मैं इसलिए दिया हूँ कि देखिए बिहार BPSC के द्वारा किस तरह का प्रश्न बनाया जाता है और जो हमने शामिल किया है पोस्टर उसका क्या रिलेवेंस है, आप इस क्वेश्चन से ही आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर देखिएगा साथियों, बिहार विभूति यानी ज्वेल ऑफ बिहार के नाम से किसे जाना जाता है? साथियों, बिहार विभूति यानी ज्वेल ऑफ बिहार के नाम से अनुग्रह नारायण सिन्हा को जाना जाता है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, अनुग्रह नारायण सिन्हा। अनुग्रह नारायण सिन्हा को बिहार विभूति के नाम से जानते हैं। तो इसी तरह की उपमा बिहार के कुछ और लोगों को दिया गया है जिसको आपको जानना बहुत ही जरूरी है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर याद रखिएगा, बिहार विभूति जैसे ही आए अनुग्रह नारायण सिन्हा हो जाएगा। लेकिन अभी हाल ही में आपको मालूम होगा कि कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न दिया गया है, तो उनको क्या कहा जाता था? हमने बताया था लास्ट वीडियो में भी, क्या आपको याद है? अभी यहाँ पर देखिए, अब ये पोस्टर से आपको याद होगा, आधुनिक बिहार के निर्माता। एक तो सबसे पहले आपको ये भी याद रखना है, आधुनिक बिहार के निर्माता किसको कहा जाता है? तो अनुग्रह नारायण सिंह को ही जाता है। और इनको क्या कहा जाता है? तो बिहार विभूति की उपमा दिया गया है। तो याद रखना है, हम डेट पर नहीं जा रहे हैं, डेट मेरा मकसद डेट नहीं है, हमारा मकसद है कि आपको किस तरह का क्वेश्चन को कहाँ से पकड़ना है। तो बिहार विभूति अनुग्रह नारायण सिंह, आधुनिक बिहार के निर्माता अनुग्रह नारायण सिंह, और ये हैं अनुग्रह नारायण सिंह जी। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देखिए, हमने पूछा था कर्पूरी ठाकुर, कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिया गया था, तो इनको किस उपमा दिया गया था? इनको जाना जाता है जननायक से। क्या जाना जाता है? जननायक से, और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। तो डेट हमने बोला कि डेट आपको याद नहीं रखना, अगर रखते हैं वेल एंड गुड, नहीं भी रखते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाल ही में इनका शताब्दी जयंती था, तो क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है आपको कि हाल ही में इनमें से किनका शताब्दी जयंती मनाया गया और उस शताब्दी जयंती पर उनको भारत रत्न दिया गया, तो आंसर हो जाएगा जननायक कर्पूरी ठाकुर। साथ ही वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो में आगे बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं। चलिए आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अब अभी तक हमने देखा एक तो बिहार विभूति और दूसरा हमने देखा था क्या, जननायक। अब आ जाइए, जननायक के अलावे लोकनायक भी हैं बिहार में। तो यहाँ पर देखिए लोकनायक की उपमा किसको दिया गया है, ये देखिए लोकनायक। अब सबसे बड़ी चीज है, इसके पहले भी आप देखिए संपूर्ण क्रांति आंदोलन, तो संपूर्ण क्रांति आंदोलन के प्रणेता बिहार में कौन थे? तो जयप्रकाश नारायण थे। तो ये क्वेश्चन तो यही बन गया कि संपूर्ण क्रांति के आंदोलन के प्रणेता कौन, तो जयप्रकाश नारायण। लोकनायक किसको कहा जाता है? तो जयप्रकाश नारायण। तो तीनों चीजों से डरना नहीं है, तीन चीज कौन, तीन उपमा, तीन क्वेश्चन बन गए यहाँ से, बिहार विभूति अनुग्रह नारायण सिंह और लोकनायक जयप्रकाश नारायण सिंह। और हमने क्या बताया था, कर्पूरी ठाकुर। तो जननायक कर्पूरी ठाकुर, तो इन तीनों का उपमा आपको याद रखना है। अगला प्रश्न और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न, अब तक बिहार के कुल कितनों लोगों को भारत रत्न दिया जा चुका है? भारत रत्न अभी हाल ही में किसको दिया गया? कर्पूरी ठाकुर जी को। और कर्पूरी ठाकुर जी को कुल मिलाकर के बिहार के अब तक चार लोगों को भारत रत्न दिया गया है। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए फोर। अब इसका थोड़ा एक्सप्लेनेशन देख लीजिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि भारत भारत रत्न का जो सफ़र है अब तक कुल कितने ईयर का हो गया है? सत्तर वर्षों का। स्टार्ट कब हुआ था भारत रत्न देना? तो उन्नीस सौ चौवन में स्टार्ट किया गया था। और उन्नीस सौ चौवन से जो भारत रत्न मिला है उसमें से बिहार के चार लोगों को भारत रत्न से नवाजा जा चुका है। अब सबसे पहले भारत रत्न किसको दिया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को। कब? तो उन्नीस सौ बासठ में दिया गया था साथियों। और ये कहाँ से संबंधित थे राजेंद्र प्रसाद? तो जीरादेई। और जीरादेई कहाँ पर पड़ता है? सीवान में पड़ता है बिहार के। इसके बाद मिला था राजेंद्र प्रसाद जी के बाद जयप्रकाश नारायण जी को। जयप्रकाश नारायण जी को उन्नीस सौ निन्यानवे में दिया गया था। उसके बाद 2001 में दिया गया था मशहूर शहनाई वादक बिस्मिल्लाह खां को। साथियों एक चीज़ यहाँ ध्यान रखना, हालांकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बिस्मिल्लाह खान जी को उत्तर प्रदेश कोटे से दिया गया था। अब उत्तर प्रदेश कोटे से इनको इसलिए दिया गया था कि बिस्मिल्लाह खां का जन्म तो हुआ था बिहार के बक्सर में, याद रखिएगा बिस्मिल्लाह खां जो शहनाई वादक थे उनका जन्म हुआ था बिहार के बक्सर डुमराव में, लेकिन ये जाकर के सेटल हो गए थे वाराणसी में। और यही कारण था कि इनको उत्तर प्रदेश कोटा से, लेकिन हैं तो बिहार के ही, रहने वाले बिहार के ही हैं, तो इसीलिए प्रश्न का जो आंसर होगा वो चार लोग होगा। कौन कौन? राजेंद्र प्रसाद, जयप्रकाश नारायण, बिस्मिल्लाह खां और जननायक कर्पूरी ठाकुर। ये चारों लोगों का नाम याद रखना है। और इसीलिए हमने आपको आगे कंसोलिडेट कर दिया है, यहाँ से आप याद रख सकते हैं। राजेंद्र प्रसाद जी को 1962 में, जयप्रकाश नारायण को 1999 में, बिस्मिल्लाह खान को 2001 में और कर्पूरी ठाकुर को 2024 में। तो ये याद रखिएगा साथियों कि कब कब बिहार के लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है और कितने लोगों को, राइट। आगे चलिए कुछ और पोस्टर डील कर लेते हैं हम। विश्व मानवाधिकार दिवस जो हाल ही में चर्चा में रहा था, 10 दिसंबर को मनाया जाता है साथियों। तो याद रखना है विश्व मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर। अब इस पोस्टर से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं उसको देख लेते हैं। सबसे पहले ये किनका फोटो है, तो आप इजीली बता सकते हैं कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का, बिल्कुल सही। लेकिन हमको फोटो नहीं देखना है, हमको अपनी चीज़ें, काम की चीज़ों को देखना है। तो यहाँ पर देखिए पराक्रम दिवस, अब इनकी जयंती यानी 23 जनवरी को हर वर्ष क्या मनाया जा रहा है आजकल? पराक्रम दिवस। और किस अवसर पर? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के अवसर पर। एक चीज़ और, अब क्या ध्यान देना है, तो हमने तो पराक्रम दिवस हो गया, तो आप बोलेंगे सर हो गया हमारा, नहीं हुआ अभी। इसके अलावे भी दो और बन रहे हैं जी के। आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक कौन थे? तो भैया नेताजी सुभाष चंद्र बोस। इसके अलावे क्या और भी है इसमें? बिल्कुल है सर। यहाँ पर देखिए, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह जो स्लोगन है नेताजी सुभाष चंद्र बोस का ही है।
राइट। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। आज़ाद हिंद फौज का गठन नेताजी सुभाष चंद्र बोस। अब पराक्रम दिवस नेताजी सुभाष चंद्र बोस। तो इन तीन चीज़ों को यहाँ से ध्यान में रखना है आपको। आगे चलते हैं, ये देखिए यह भी बिहार से डायरेक्टली रिलेटेड है। अब ये बिहार से डायरेक्टली रिलेटेड है। अच्छा, ये जो सारे पोस्टर है ना बिहार के ऑफिशियल वेबसाइट से खींच कर लाया गया है, तो उसके लिए तो एक लाइक बनता है। आप वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, इतना मेहनत किया जा रहा है आपके लिए तो एक लाइक तो बनता है। यहाँ पर देखिए नागी पक्षी महोत्सव। अब नागी पक्षी महोत्सव हाल ही में मनाया गया, कहाँ पर? यहाँ पर देखिए 10 फरवरी 2024 से लेकर के 12 फरवरी 2024 तक। कौन सा पक्षी महोत्सव? नागी पक्षी महोत्सव। अब ये नागी पक्षी महोत्सव हमें क्यों पढ़ना है? तो बिहार में नागी बर्ड सेंचुरी है साथियों, और ये कहाँ पर है? तो जमुई में है। स्थान याद रखिएगा, नागी पक्षी महोत्सव कहाँ पर मनाया गया? तो जमुई में। कहाँ दिखेगा? यहाँ दिखेगा साथियों, देखिए जमुई वन प्रमंडल। 1984 में इसको वर्ल्ड सेंचुरी का दर्जा दिया गया था साथियों। क्यों फेमस है? फेमस इसलिए है कि यहाँ के माइग्रेटरी बर्ड काफ़ी आते हैं और यही कारण है कि यहाँ पक्षी महोत्सव का शुरुआत किया गया है। तो याद रखना है आपको, नागी पक्षी महोत्सव 2024 में फरवरी 10 से 12 तक जमुई में पड़ता है ये नागी पक्षी bird sanctuary, right. Migratory bird के लिए यानी प्रवासी पक्षी के लिए महत्वपूर्ण है यह। अगले देखिए राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। साथियों ऊर्जा से यहाँ देखिए 14 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। अभी जस्ट देखिए आपने 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस, और ये क्या है? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। अब देखिए यह भी बिहार से भिखारी ठाकुर। अब भिखारी ठाकुर क्यों हम देख रहे हैं? क्योंकि इंपॉर्टेंट है। भिखारी ठाकुर बिहार भोजपुरी के लोक कलाकार हैं, लोक कलाकार हैं बिहारी ठा, भिखारी ठाकुर, राइट। अब इनकी जयंती थी हाल ही में 18 दिसंबर को। डेट नहीं याद है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट फैक्ट जो इनसे संबंधित है उसको आपको नहीं भूलना है। अब क्या नहीं भूलना है वो यहाँ पर छिपा हुआ है साथियों, यहाँ पर बता तो रहे हैं आपके लिए काफ़ी मेहनत किया गया है और उसके लिए एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। बिहार देखिए भिखारी ठाकुर को भोजपुरी के शेक्सपियर कहा जाता है। क्वेश्चन अगर यहाँ से ये पूछते कि भोजपुरी के शेक्सपियर किसको कहा जाता है, तो भिखारी ठाकुर को, राइट। उसके अलावा क्या और जानना चाहिए आपको? बिल्कुल जानना चाहिए। क्या? तो ये जो है विदेशिया के जनक भी रहे हैं। विदेशिया जो होता है एक नाट रूपांतरण है और ये नाट जो कला है उसमें विदेशिया है और उसके जनक कौन है? तो भिखारी ठाकुर है। याद रखना है भोजपुरी के शेक्सपियर तो किनको कहा जाता है? तो भिखारी ठाकुर को, और विदेशिया के जनक भिखारी ठाकुर को। याद रहेगा इतना? चलिए याद रहेगा तो बिल्कुल अच्छी बात है। आगे आइए, गुरु गोविंद सिंह। अब गुरु गोविंद सिंह का संबंध क्या बिहार से है? बिल्कुल है। जिनको मालूम होगा वो तो अच्छी बात है, जिनको नहीं मालूम है उनको हम बता देते हैं। सिख के दसवें गुरु, पहला प्रश्न यही बनता है कि सिख के दसवें गुरु का नाम क्या है? तो सिख के दसवें गुरु का नाम है गुरु गोविंद सिंह जी महाराज। और गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का जन्म कब हुआ था? सोलह सौ छियासठ ईस्वी में 22 दिसंबर सोलह सौ छियासठ को पटना साहिब में हुआ था साथियों। और पटना साहिब, जो पटना सिटी गए होंगे तो गुरु गोविंद सिंह का देखे होंगे वहाँ पर मंदिर। तो गुरु गोविंद सिंह का जो वहाँ पर है गुरुद्वारा, माफ़ कीजिएगा गुरुद्वारा, तो गुरु गोविंद सिंह का जो गुरुद्वारा है वो कहाँ से है? पटना साहिब में है, राइट। और वो सिख के दसवें गुरु है, तो उनका डायरेक्टली बिहार से संबंध है, इसीलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। हाल ही में तीन सौ सत्तावनवें प्रकाश पर्व मनाया गया, राइट। तो याद रखिएगा गुरु गोविंद सिंह जो कि सिख के दसवें गुरु थे, उनका जन्म पटना साहिब में हुआ था सोलह सौ छियासठ में। अब आइए, यह भी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? इसलिए भारत कोकिला, तो भारत कोकिला के जनक, भारत कोकिला को, को उपमा किनको दिया गया था? तो सरोजनी नायडू। क्या यहाँ से और कुछ प्रश्न बन रहा है? देख के मुझे बताइए, जल्दी देखिए यहाँ से क्या कुछ और प्रश्न बन रहा है। सरोजनी नायडू, ये सरोजनी नायडू जी की जयंती का फोटो है और यहाँ से दो प्रश्न बन रहे हैं हमारे हिसाब से। एक तो भारत कोकिला की उपमा किसको दिया गया था? सरोजनी नायडू को। और स्वर कोकिला लता मंगेशकर। कंफ्यूज नहीं होना है, भारत कोकिला सरोजनी नायडू को। ये प्रथम महिला गवर्नर भी थे। तो देश के प्रथम महिला गवर्नर कौन थे? तो स्वर्गीय सरोजनी नायडू जी। सरोजनी नायडू भारत के प्रथम महिला गवर्नर भी थे। दूसरी चीज, भारत कोकिला के नाम से भी इनको उपमा दिया गया था, राइट। तो इनको भारत कोकिला की संज्ञा दिया गया था सरोजनी नायडू जी की। साथियों, ये था हमारा आज का लास्ट प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।